हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत है triple C WiFi study channel पर। और आज की इस ऑनलाइन क्लास में आप सभी के लिए कुछ इंपॉर्टेंट domain name बताने वाले हैं जो कि आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि आपके ट्रिपल सी एग्जाम में कुछ domain name भी पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर जो टॉप domain name है वो आपको बताएंगे, ठीक है। और ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए इस क्लास को आप कंप्लीट पूरा देखना। और ये ज़्यादा बड़ा क्लास नहीं, बस ज़्यादा से ज़्यादा चार या पाँच मिनट का क्लास होने वाला है। तो इसमें आपको कुछ country wise domain name, जैसे क्या होता है ना, कई बार country wise domain name पूछते हैं, कई बार आपने देखा जैसे डॉट कॉम होता है इस टाइप से, है ना, जैसे आपका डॉट इन हो गया तो एक कंट्री वाइज डोमेन हो गया, तो आपको कंट्री वाइज भी बताएंगे और वैसे domain name भी आपको बताएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। जो हमारा टॉप लेवल domain name है वो आपका है डॉट कॉम, है ना। डॉट कॉम सबसे टॉप लेवल domain name माना जाता है और इस डॉट कॉम का जो पूरा नाम होता है वो कॉमर्शियल होता है। तो ये आपको याद रखना है, डॉट कॉम का मतलब होता है कॉमर्शियल, ठीक है, याद रहेगा आपको ना। दूसरा हमारा जो सेकेंड है वो है dot O R G. O R G का मतलब होता है ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, ये एक ऑर्गेनाइजेशन को दर्शाता है जो आपका डॉट ओ आर जी होता है, ठीक है। जिसमें आपका अगला है इन्फो। तो इन्फो जो होता है वो इंफॉर्मेशन की तरफ आपको इशारा करता है, ठीक है, यानी कि info means information, O R G organisation, dot com commercial, ठीक है। उसके बाद में अगला है डॉट नेट, तो ये भी काफ़ी है, आपको काफ़ी पूछा जाता है। डॉट नेट, डॉट नेट का मतलब होता है नेटवर्किंग, ठीक है। और डॉट एजू जहां पर भी आपको मिलता है इसका मतलब होता है एजुकेशनल। तो कुछ ही टॉप लेवल डोमेन है, जैसे कि डॉट कॉम हो गया, डॉट ओ आर जी हो गया, इन्फो हो गया, डॉट नेट हो गया, डॉट एजू हो गया, ये काफ़ी बार पूछे भी जाते हैं। तो कॉम का मतलब कॉमर्शियल हो जाएगा, ओ आर जी का मतलब ऑर्गेनाइजेशन हो जाएगा, इन्फो का मतलब इंफॉर्मेशन हो जाएगा, नेट का मतलब नेटवर्किंग हो जाएगा, एजू का मतलब एजुकेशनल हो जाएगा, ठीक है। अब कुछ हमारे पास यहाँ पर कंट्री वाइज domain name है जो कि आप देख सकते हैं, जैसे कि आपका डॉट इन, अगर किसी भी वेबसाइट के लास्ट में आपने देखा होगा डॉट इन लगा होता है तो मतलब वो आपकी इंडियन साइट होती है, है ना। कई बार डॉट इन आपको देखने को मिलता है, तो ये इंडियन साइट होती है जिसमें हम डॉट इन domain name का इस्तेमाल करते हैं। ऐसे अगर आपको डॉट I D मिलता है तो इसका मतलब होता है इंडोनेशिया, याद रखना है ये डॉट I D का मतलब इंडोनेशिया। अगर आपको डॉट I L मिलता है तो इसका मतलब होता है इजरायल, ठीक है, dot I C dot I L का मतलब इजरायल। उसके बाद अगर आपको डॉट जे पी मिलता है तो डॉट जे पी का मतलब जापान, एन पी का मतलब नेपाल, ठीक है। डॉट यहाँ पर आपका एल के का मतलब होगा श्रीलंका, ध्यान रखना है श्रीलंका में यस पहले आता है लेकिन यहाँ पर केवल एल के लिखा जाएगा, डॉट एल और के, इसका मतलब होगा श्रीलंका, ठीक है। यूके का मतलब होगा यूनाइटेड किंगडम, है ना, डॉट यूके अगर मिलता है तो यूनाइटेड किंगडम हो जाएगा।
यही अगर आपका डॉट यूएस मिलता है तो इसका मतलब हो जाएगा यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, है ना। अगर आपको डॉट यूएस मिलता है तो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ध्यान रखना है। डॉट एम एक्स तो ये आपका मैक्सिको होगा, डॉट सी ए कनाडा होगा, डॉट ए यू ऑस्ट्रेलिया होगा, डॉट ए आर अर्जेंटीना होगा। और ऑस्ट्रेलिया भी कई बार आया है डॉट ए यू, ठीक है। इनको आप याद रखना है, ये कुछ domain name है इंपॉर्टेंट जो मैंने आपको बता दिए, और ये आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से भी एक दो क्वेश्चंस बन जाते हैं और अगर एक या दो क्वेश्चन आपकी ट्रिपल सी एग्जाम में आ जाते हैं तो आप निश्चित रूप से इन्हें कर पाएंगे, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट domain name थे जो मैंने आप तक पहुंचा दिए और इनको आप अच्छे से पढ़ लेना, ध्यान करके याद कर लेना तो याद हो जाएगा, है ना। ध्यान से पढ़ेंगे तो निश्चित तौर पे याद हो जाएंगे और बहुत ही आसान है याद करना, ठीक है। तो A R Argentina, A U Australia, C A Canada, M X Mexico, U S United State of America, है ना। बाकी का आप देख सकते हैं जैसे I N आपका India, I D Indonesia, I L Israel, J P Japan, N P Nepal, L K Sri Lanka, ठीक है। लंका याद करो आप सेवन, लंका मतलब एल के, ठीक है, श्रीलंका तो आपका हो ही जाएगा, तो एल के हो गया लंका, यू के हो गया यूनाइटेड किंगडम, ठीक है। और ऐसे यहाँ पे कॉम का मतलब कॉमर्शियल होगा, ओ आर जी का मतलब ऑर्गेनाइजेशन होगा, इन्फो का मतलब इंफॉर्मेशन होगा, नेट का मतलब नेटवर्किंग होता और एजु का मतलब एजुकेशनल होता है, ठीक है। तो ये भी आप थोड़ा याद करके जाना, जब भी आप तैयारी कर ही रहे हो तो आप कोई भी पार्ट छूटने मत दो, उसको भी पकड़ लो, भले ही आपसे पूछा जाए या ना पूछा जाए, लेकिन चांस होते हैं पूछने के तो उसको याद करना पड़ता है, ठीक है। तो आज की क्लास बस यहीं तक, उम्मीद करता हूँ आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो उसको लाइक करना, शेयर करना और जो भी स्टूडेंट चैनल पर फर्स्ट टाइम है आप लोग जरूर सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन प्रेस करना, क्योंकि आपको आठ तीस पी एम पर एक लाइव क्लास मिलता है, ठीक है। ये आपका लाइव टेस्ट होता है आठ तीस पी एम पर, जिसको जरूर देखा करो, इस क्लास को जरूर देखा करो। ये क्लास आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पर आपको टॉप एमसीक्यूज कराते हैं, ठीक है। जो भी आपके क्वेश्चन होते हैं टॉप लेवल क्वेश्चन, वो आपको यहाँ पे कराए जाते हैं। तो ये आठ तीस पर ट्रिपल सी का क्लास लेना मत भूला करो, ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। Thanks for watching.